Hello everyone, welcome back to Magnet Brains IIT-JEE NEET। मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर, और आज के इस सेशन में मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत इंपॉर्टेंट सेट ऑफ क्वेश्चंस, यानी कि हम बात करने वाले हैं practice questions की फॉर द फर्स्ट चैप्टर, जिसे हमने प्रीवियस सेशंस में कर लिया था कंप्लीट। और अब बारी है उस चैप्टर को, उनके सारे टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करने की। और ये कैसे होगा? ये होगा कि जितने जितने ज्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन, उतना ज्यादा हमारा चैप्टर, हमारा टॉपिक जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा। तो जब हम बात करते हैं कि हम प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम अलग-अलग सेट में ये क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और समझेंगे कि क्या कंसेप्ट लगा है, कैसे क्वेश्चन को ट्विस्ट करके दिया है। सबसे खास बात प्रैक्टिस क्वेश्चन की यही होती है कि आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं मिलते, लेकिन ट्विस्टेड फॉर्म में क्वेश्चंस मिलते हैं। तो आपको अपना पूरा जो भी हमने लर्न किया है फर्स्ट चैप्टर में, उसका कंसेप्ट स्ट्रांगली अप्लाई करना होता है जब आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो आइए आज का सेशन स्टार्ट करें, जहां हम सॉल्व करेंगे practice question for the first chapter, that is the living world. लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आपको वापस से याद दिलाना चाहती हूं कि हमारा neet का जो स्टडी मॉड्यूल है, जो कोर्स मॉड्यूल है, वो कैसा है। सबसे पहले हम फॉलो करते हैं अपना टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन का क्राइटेरिया, यानी कि हम हर टॉपिक प्रॉपरली समझते हैं, एक एक टॉपिक जो कि एक चैप्टर में इंक्लूडेड होता है, और फिर हम सॉल्व करते हैं उससे रिलेटेड डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स यानी कि डीपीपी। उसके बाद आपको प्रोवाइड किया जाता है डीपीपी का सोल्यूशन। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है, एक्सप्लेनेशन में कोई दिक्कत आ रही है, तो आप अपने डीपीपी के सोल्यूशन से उसे सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद हम करते हैं चैप्टर वाइज एमसीक्यूज, जो कि हम अब करने वाले हैं इस चैप्टर के लिए। तो now we have come up to the chapter wise MCQs for the first chapter. उसके बाद लिस्ट ऑफ साइंटिस्ट, ये भी मैंने आपको दिया था, अलग से मैंने आपको एक सेशन प्रोवाइड किया था जहां पूरी हिस्ट्री दी हुई थी फर्स्ट चैप्टर की, जो कि क्वेश्चंस में अक्सर पूछी जाती है। फिर हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, बिल्कुल हम प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद जाएंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर। Then we'll go to doubt solving sessions, जो भी आपके डाउट है उनकी बात करेंगे, वीकली टेस्ट पेपर, और उसके बाद गाइडेंस, कैसे पेपर सॉल्व करना है, क्या पैटर्न हो सकता है, कैसे कंसिस्टेंटली हम बने रह सकते हैं अपनी इस दौड़ में जिसमें हम सफलता पा सके। Then we have chapter wise one shot revision followed by the online test series. तो ये हमारा स्टडी मॉड्यूल है। और अब हमें ये तो मालूम है कि मैडम आप कैसे कैसे क्वेश्चंस कराते हो, लेकिन क्वेश्चंस कराइए। तो first question in front of you, which of the following promotes diversity among living things? Question में पूछा गया है कि जितनी भी दुनिया में लिविंग थिंग्स होती हैं उनके अंदर डाइवर्सिटी को प्रमोट कौन करता है, कैसे अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनमें क्या विभिन्नताएं आ जाती हैं और कैसे आ जाती हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन जो हमें दिया हुआ है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। और आपको पता है कि जब हम क्लासिफाई करते हैं ऑर्गेनिज्म को तो हमारा क्राइटेरिया ग्रुपिंग का होता है, जहां पर हम क्या करते हैं, ग्रुप फॉर्म कर देते हैं।
We form the group under classification. हम अलग-अलग चीज़ों को क्लासिफाई कर देते हैं, जैसे कि ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ये प्लांट है, ज-, जो कि हम यूजुअली हर जगह करते हैं। अगर मैं घर में भी आपको, मैंने आपको हमेशा एग्जाम्पल दिया है, अगर आपको मैं घर में बोलूँगी कि एक रूम को क्लीन करो तो आप भी ऐसे ही क्लासीफाई करते हो, क्लोथ्स एक तरफ, बुक्स एक तरफ, बाकी चीज़ें एडिबल चीज़ें एक तरफ। तो हम क्लासीफाई कर रहे हैं, यानी कि हम एक साथ रख रहे हैं चीज़ों को। और क्वेश्चन में पूछा गया है कि विभिन्नता कैसे आएगी, वेरिएशन कैसे आएगा, यानी कि बायोडाइवर्सिटी कैसे क्रिएट होगी। तो क्लासिफिकेशन से तो नहीं होगी क्योंकि उसमें हम एक साथ रख देते हैं। नेक्स्ट है natural selection in different environment. जब भी, आ, कोई ऑर्गेनिज्म किसी पर्टिकुलर हैबिटेट में आप देखते हो, ठीक है, तो वो ऑर्गेनिज्म उस हैबिटेट में, उस एनवायरनमेंट में तभी सर्वाइव कर पा रहा है जब नेचर उसे अला-, अलाउ करता है कि आप सर्वाइव कर सकते हो। सो, हमने क्लास टेंथ में हेरिडिटी में भी ये चैप्टर पढ़ा था, हेरिडिटी और वेरिएशन, जहां पर हमने कंसेप्ट पढ़ा था नेचुरल सिलेक्शन का। अगर नहीं पढ़ा था तो मैं आपको उसका थोड़ा आइडिया दे देती हूँ, और वो ये है कि सपोज करो वहां पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ था बीटल का, कि एक, एक जगह, ये कहानी की तरह सुनना, एक जगह बहुत सारे पौधे थे, उन पौधों में सारी बीटल्स जो थी वो ग्रीन कलर की थी, तो जब तक ग्रीन कलर की थी तब तक वो सरवाइव कर लेती थी। जैसे ही सीजन चेंज हुआ, पत्तियों का कलर, लीव्स का कलर येलो हो गया, तो येलो होने की वजह से सारे ग्रीन कलर के बीटल्स अपने एनिमी को आराम से आइडेंटिफाई हो जाते थे। अब ऐसा हुआ तो क्या हुआ, सब बीटल्स जो हैं वो परेशानी में आ गई, तो बीटल्स ने अपने अंदर चेंज लाया, है ना। नहीं तो बीटल्स की जो पूरी स्पीशीज थी, पूरे नंबर ऑफ बीटल्स कम होते जा रहे थे क्योंकि उनके एनिमी आके उनको खा लेते थे, क्योंकि येलो अलग, जो ग्रीन लीव्स है उसमें अलग से दिख जाती थी बीटल। अब क्या हुआ, पत्तियों का कलर चेंज हुआ, पत्तियां हो गई येलो कलर की, बीटल हो गया ग्रीन कलर का, बहुत तेज चमक रहा है, कोई भी ऑर्गेनिज्म आता है इसको खा के चला जाता है, पूरी लाइफ टेंशन में आ गई। अब क्या हुआ, बीटल ने अपने अंदर चेंज लाया, बीटल भी येलो कलर की हो गई, अब लीव्स भी येलो, बीटल भी येलो, तो ज्यादा से ज्यादा बीटल सर्वाइव कर पाती थी क्योंकि वो लीव्स के पीछे छुप जाती थी। यही एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ था क्लास टेंथ के, अगर आपने पढ़ा हो, नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं। अब हम क्या बात कर रहे हैं कि जब हम अपने अंदर कुछ हैबिटेट में चेंज लाते हैं तो नेचर भी हमारी हेल्प करता है, हमें सिलेक्ट कर लेता है, तो हम बोलते हैं कि नेचुरल सिलेक्शन हो गया एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में। ठीक है, अगर मैं बोलूं कि ये वाला मेरे पास एक एरिया है, this is certain area with me, ठीक है, और इस एरिया में वन मिनट, ठीक है, ओके, now If I if I make an area, अगर मैं ये एरिया बनाती हूँ, ठीक है, तो इस एरिया में जितने भी ऑर्गेनिजम्स रहने वाले हैं, इस एरिया में जितने भी ऑर्गेनिजम्स रहने वाले हैं, चाहे छोटा ऑर्गेनिज्म हो, मतलब कि यूनिसेल्यूलर हो, या कोई प्लांट हो, ठीक है, या फिर कोई एनिमल हो। अब मैं एनिमल तो अच्छा नहीं बनाऊंगी, पर आप समझ लेना कि ये एनिमल है, ठीक है, या कोई एनिमल हो, तो किसी भी सिचुएशन में इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में कौन सा ऑर्गेनिज्म रह सकता है, ये सिलेक्ट करता है हमारा नेचर खुद, जिसे हम कहते हैं नेचुरल सिलेक्शन। क्या कहते हैं? नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। तो नेचुरल सिलेक्शन ज़रूर से एक क्राइटेरिया है जो सिलेक्ट करता है कि एक पर्टिकुलर एरिया में कितने और कैसे ऑर्गेनिजम्स रह सकते हैं, तो वो बायोडाइवर्सिटी में मदद करता है। तो हमारा ऑप्शन सही अभी हमें ये लगता है। नेक्स्ट है inheritance from a common ancestor. एक कॉमन पूर्वज था, उससे कोई कोई भी कैरेक्टर अगर इनहेरिट होकर दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, सौ जनरेशन्स तक आ रहा है, तो क्या उससे बायोडाइवर्सिटी बनेगी? नहीं, क्योंकि वो तो एक ही जैसा कैरेक्टर आ रहा है, तो उससे विभिन्नता कैसे आएगी लोगों में? नहीं आ सकती, ऑर्गेनिजम्स में चेंजेस नहीं आ सकते। तो inheritance is again not a criteria. And homeostatic regulation is something related to the blood, जहां पर आप ब्लड के टेम्परेचर, बैलेंस, पीएच ये सब मेंटेन करके रखते हो। So it has nothing to do with the variation. सही ऑप्शन जो हमें यहाँ पर दिखता है वो है हमारा option B. So option B is the correct answer that says natural selection in different environment. जब नेचर अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स को सिलेक्ट कर लेता है कि आओ यहाँ मेरे हैबिटेट में आप रह सकते हो, तो वो पाँच, छः, आठ ऐसे सेट ऑफ अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स को सिलेक्ट कर लेगा, तो वहां पर इतने ऑर्गेनिजम्स की बायोडाइवर्सिटी क्रिएट हो जाएगी। तो following promotes the diversity, diversity promote करने वाला होता है natural selection. Clear? Okay, now let's move on to the next question. Next question says arrangement and coordination of smaller components into larger ones is. <coughs> हमने आ, ये पढ़ा हुआ है एट्थ क्लास में, जब पहली बार सेल का चैप्टर पढ़ा था तो वहां पे हमने पढ़ा था कि सेल जो होती है, सेल जो होती है वो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होती है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होती है, यही पढ़ा था। और ये जो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, जब ये बहुत सारे कलेक्ट हो जाते हैं तो ये मिलकर बनाते हैं टिश्यू।
ठीक है, फिर ये मिलकर बनाते हैं ऑर्गन, ऑर्गन सारे के सारे मिलकर बनाते हैं ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम मिलकर के बनाता है ऑर्गेनिज्म। मैडम ये तो बहुत इजी है, ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, neet की तैयारी में कैसे मदद करेगा? यही तो मदद करेगा, वही तो बेस है आपका। देखो इनका कहने का मतलब है स्मॉलर कंपोनेंट। स्मॉलर कंपोनेंट, सबसे छोटा कंपोनेंट हमारी लिविंग बॉडी में, हमारी या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होता है सेल, जिसको हम बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ कहते हैं। और इनने पूछा है कि स्मॉलर कंपोनेंट्स मिलके लार्जर वन जब बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो स्मॉलर कंपोनेंट मिले, टिश्यू बनाया, टिश्यू से और बड़ा ऑर्गन बन गया, टिश्यू बहुत सारे ऑर्गन मिले तो ऑर्गन सिस्टम बन गया, पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन गया। यानी एक ऑर्गेनिज्म में चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, n number of cells have mixed, n number of cells have come together और उन्होंने स्मॉलर कंपोनेंट्स ने मिलकर लार्जर वन बना लिया, और इसे हम कहते थे organisation of the body, cellular organisation, tissue level organisation, organ system level of organisation. तो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं हम इसको, ठीक है, जिसमें स्मॉलेस्ट यूनिट ये है, स्मॉलेस्ट यूनिट ये है और लार्जेस्ट यूनिट ये है, राइट right? तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को अगर मैं बोलूंगी कि ये प्रोसेस स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट तक का कहलाता है ऑर्गेनाइजेशन, तो क्या इसमें कोई दिक्कत है? ऑर्गेनाइजेशन ही तो है, ये ऑर्गेनाइज हो गए हैं एक साथ और छोटे-छोटे यूनिट्स ने मिलकर बड़ा यूनिट बना दिया। इजी क्वेश्चन, ऑप्शंस देखिए, एग्रीगेशन नहीं, एग्रीगेट का मतलब होता है इकट्ठा होना, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है प्रॉपरली अरेंज होना, क्योंकि जब सेल बहुत सारे एक साथ अरेंज होते हैं तो वो टिश्यू सिर्फ तब फॉर्म कर सकते हैं जब उनका फंक्शन भी एक जैसा हो और उनका ओरिजिन यानी कि जहां से वो सेल जन्मे हैं वो भी एक जैसा हो। तो सिर्फ एग्रीगेशन से काम नहीं चलेगा, फंक्शन जब आएगा तो उसमें ऑर्गेनाइजेशन आएगी। इंटरैक्शन नहीं, इंटरैक्शन भी नहीं हो सकता आपस में, सिर्फ, अम, कोऑर्डिनेशन से नहीं होगा। फंक्शन और ओरिजिन दोनों एक होना चाहिए, तब जाके सेल्स टिश्यू बनाएंगे, टिश्यू ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम बनाएंगे। नेक्स्ट है organisation, yes this is the correct answer. Organisation होना चाहिए, हमें ऑर्गेनाइजेशन चाहिए अगर हमें स्मॉलर कंपोनेंट्स से लार्जर कंपोनेंट्स बनाने हैं। And it's not only about the coordination, coordination तो एक मशीन में भी हो सकता है, ठीक है। तो सही आंसर हमारा क्या है? ऑर्गेनाइजेशन। इजी कंसेप्ट लगा है, इजी क्वेश्चन है। अब हम इसके साथ आगे बढ़ेंगे, लेकिन आप मुझसे इससे पहले ये पूछो मैम ये वाला क्वेश्चन कौन से पार्ट में से दिया है? ये क्वेश्चन नि-, निकला है आपके first part of the chapter में से, जहां पर अपन ने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग बीइंग्स पढ़े थे, लिविंग ऑर्गेनिजम्स, तो वहां से ये क्वेश्चन निकला है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Regulation, regulation of organisation occurs through.
एक ऑर्गेनाइजेशन कैसे काम कर सकती है, कैसे रेगुलेट होती है। जो अभी हमने देखा कि सेल ने टिश्यू बनाए, ऑर्गन बनाए, धीरे धीरे करके पूरा ऑर्गेनिज्म बना दिया। उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए रेगुलेशन यानी उसके चलने का क्राइटेरिया क्या है। तो जब भी ऑर्गेनाइजेशन बनती है तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन जब होता है, ऑर्गेनाइजेशन जब बनती है तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है? बहुत सारे सेल्स एक साथ कलेक्ट हो गए थे, ऑर्गेनाइजेशन तो तभी बनी थी, तो कलेक्ट हो जाते हैं सबसे पहले सेल, सेल्स कलेक्ट, ठीक है, कलेक्शन बन जाता है सेल्स का। जैसे ही सेल्स कलेक्ट होने लगते हैं तो वो आपस में मिल करके इंटरैक्शन करते हैं। इंटरैक्शन मतलब क्या होता है कि जैसे सपोज करो नर्व सेल्स हैं, न्यूरॉन्स हैं, है ना, या फिर कार्डियक सेल्स, दो अलग सेल को ले लिया, एक कार्डियक यानी कि हार्ट के सेल, एक न्यूरॉन यानी कि नर्व सेल्स। अब सारे कार्डियक सेल्स आपस में ही इंटरैक्शन करेंगे, सारे नर्व सेल्स आपस में ही इंटरैक्शन करेंगे, इधर कोई इंटरैक्शन नहीं हो रहा। तो पहले सेल्स इकट्ठे हो गए, फिर उनके फंक्शन की बात आई यानी कि उनके इंटरैक्शन की बात आई। तो जैसे ही कलेक्ट हो जाते हैं तो they move on to their function, ठीक है, फंक्शन। और इन जब ये फंक्शन परफॉर्म करने लगते हैं तो इनका फंक्शन एक, एक स्थिर, एक स्टेबल तरीके से होना चाहिए। सबके सब एक जैसा फंक्शन परफॉर्म करेंगे। ऐसा नहीं है कि कोई एक सेल ज़्यादा एनर्जी क्रिएट कर रहा है, कोई एक सेल कम एनर्जी क्रिएट कर रहा है। अगर मैं हार्ट की बात करूं तो आपको मालूम है ऐसे नोड और एवी नोड से इंपल्स आती है, फिर वो सारे सेल्स में पहुंचती है पुरकिंजी फाइबर के थ्रू। तो वो जो इम्पल्स, आप ये समझ लो हार्ट है, हार्ट के पास इम्पल्स आई तो सारे सेल्स में प्रॉपरली उसको रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा उस इम्पल्स को। ऐसा नहीं है कि कोई ज्यादा रिस्पॉन्ड कर रहा है, कोई कम रिस्पॉन्ड कर रहा है, फिर तो फिर पंप ही नहीं हो पाएगा ब्लड, है ना। तो हर सेल को एक स्टेबल मैनर में ही परफॉर्म करना होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे सेल फंक्शंस जो हैं ये स्टेबिलिटी में काम कर रहे हैं, ये स्टेबिलिटी में काम कर रहे हैं, ठीक है। और इसी तरीके से अगर मैं प्लांट का एक एग्जांपल ले लूं तो प्लांट में आपको पता है कि पहले प्राइमरी टिश्यू बनता है, फिर सेकेंडरी टिश्यू बनता है, वही टिश्यू में से चेंज आ जाता है, ठीक है। ऐसे ही हमारी बॉडी में भी सेल्स ग्रो होते रहते हैं, ग्रो होते रहते हैं, ग्रो होते रहते हैं, फिर एक परमानेंट स्टेज पर आ जाते हैं, है ना। प्लांट में जो है प्राइमरी ग्रोथ हुई, फिर सेकेंडरी ग्रोथ हो गई। सेकेंडरी ग्रोथ मतलब प्राइमरी ग्रोथ स्टंट रुक गई वहीं पर और आगे चली गई सेल्स और सेकेंडरी ग्रोथ कराने लगी, मतलब कुछ चेंजेस भी होते हैं। So there are certain changes also taking place. एक ऑर्गेनाइजेशन में ये सारी चीजें होते हैं, ठीक है। तो अब हम ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन में दिया है flow of information, flow of information wires में भी हो रहा है, ठीक है, ये नहीं हो सकता। एग्रीगेशन एंड इंटरैक्शन अकेले से काम नहीं चलेगा, क्योंकि हमें क्या-क्या चाहिए, हमें चेंज भी चाहिए, हमें स्टेबिलिटी भी चाहिए। नेक्स्ट है entropy and flow of energy. No, it is not only about the flow of energy when the organisation has to form. Then we have aggregation. Aggregation देखो, कलेक्शन को ही एग्रीगेशन माना गया, कलेक्शन को ही हमने क्या ले लिया है, एग्रीगेशन। सो एग्रीगेशन, एग्रीगेशन हो गया। एग्रीगेशन के बाद फिर है इंटरैक्शन। तो जो भी फंक्शन हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, इंटरैक्शन की वजह से हो रहा है। इंटरैक्शन हो गया सेल्स के बीच में ऑर्गेनाइजेशन जब बनी। फिर है इक्विलिब्रियम, तो जो स्टेबिलिटी आई वही है इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम। और चेंज, फिर चेंज ही था। तो ये जो हमने कंसेप्ट लगाया है, ये कंसेप्ट हमको इस ऑप्शन में पूरा दिख जाता है। यानी जब एक ऑर्गेनाइजेशन बनती है तो पहले एग्रीगेशन, फिर इंटरैक्शन, फिर इक्विलिब्रियम और फिर change. This is the series of steps taking place. So answer देखिए, आंसर हो गया हमारा फोर्थ वाला option, aggregation, interaction, equilibrium and change will be the answer. So fourth option will be the correct answer. Clear? Okay. Now see the next question. Given are the defining features of living being. दिए गए ऑप्शंस में से लिविंग बीइंग का डिफाइनिंग फीचर क्या होता है? पहला ऑप्शन है सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन। क्या सेल्स ने मिलकर के बॉडी बनाई है? हाँ बिल्कुल, अभी पिछले दो तीन क्वेश्चन में हमने सेल्स के ऑर्गेनाइजेशन को लेकर ही बात करी है, तो सेल्स ने ही मिलकर बॉडी बनाई, तो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन हो गया। नेक्स्ट है कॉन्शियसनेस। तो कॉन्शियसनेस एक डिफाइनिंग क्राइटेरिया होता है। जब मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स पढ़ाया था तो मैंने वहां पर कॉन्शियसनेस अलग से पढ़ाया था। कॉन्शियसनेस होता है when the, when an organism, organism respond to external stimuli. जब कोई ऑर्गेनिज्म स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करे तो मैडम स्टिमुलाई मतलब एक बार याद दिला दो, स्टिमुलाई का मतलब होता है change in environment, change in environment. अगर ऐसा होता है तो वो कॉन्शियसनेस है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है both one and two and then we have none of the above. तो दोनों ऑप्शंस हमारे करेक्ट हैं, तो सही ऑप्शन है हमारा option C. C option is the correct answer to this question. Easy question है। नेक्स्ट देखिए, nothing lives forever, nothing lives forever yet life continues, what does it mean?
कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, चाहे प्लांट हो, चाहे एनिमल हो, चाहे बर्ड हो, चाहे यूनिसेल्युलर हो, चाहे यूनिसेल्युलर को ज़रूर हमारा बायोलॉजी बोलता है, ये आप कंसेप्ट याद रखना, आगे जाके अपन पढ़ेंगे आगे के चैप्टर्स में कि बायोलॉजी के अकॉर्डिंग यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म को इमॉर्टल कंसिडर किया गया है क्योंकि वो अपना टाइप जो है वो चेंज करता जाता है लेकिन मरता नहीं। बट जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें डेथ सर्टन होती है। According to biology death is the certain thing, मतलब डेथ is certain यानी कि death is sure for any living organism. अगर किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म ने बर्थ लिया है तो डेथ होगी ही होगी। इनका कहना है नथिंग लिव्स फॉर एवर, कोई भी चीज हमेशा तो नहीं रहती, हम भी कह रहे हैं death is certain, yet life continues, फिर भी लाइफ खत्म नहीं होती, तो ऐसा क्या रीजन है उसका, what does it mean, क्यों लाइफ क्यों खत्म नहीं हुई? जब हर इंसान को मरना है, हर प्लांट को मरना है, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को मरना है, तो लाइफ खत्म क्यों नहीं हो रही? तो यहाँ पर रोल आ जाता है किसका, रिप्रोडक्शन का। जितना रिप्रोडक्शन होगा उतनी ही आगे लाइफ, मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स आते जाएंगे और लाइफ चलती जाएगी। ऑप्शन देखिए, death has nothing to do with the continuation of life, नहीं ये सही नहीं है कि death has nothing to do with the continuation of life, ठीक है। Then we have though older die yet new are produced due to reproduction, भले ही ओल्डर ऑर्गेनिजम्स मर जाएं लेकिन न्यू ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस होते रहते हैं with the process of reproduction. Next option है both 1 and 2, next option है none of the above. So the correct option that we find over here is option B, कि लाइफ इसीलिए खत्म नहीं होती। देखो पहला जो स्टेटमेंट है वो गलत क्यों है, उन्होंने कहा है death has nothing to do with the continuation of life, और क्वेश्चन में पूछा है कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ कैसे बनी, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, ये तो कुछ भी बोल रहा है, एक स्टेटमेंट दे दिया। जो लॉजिकल आंसर है वो ये है कि लाइफ खत्म इसलिए नहीं हो रही क्योंकि रिप्रोडक्शन होता जा रहा है, जो हमें मिल रहा है question number, sorry option number B में। So the correct option over here is option B. Clear? Okay, next question देखिए। Now the next question is correct hierarchy, correct hierarchy of levels of organization. जब हम लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो सही क्राइटेरिया, सही हायरार्की यानी कि सही पैटर्न क्या फॉलो होता है इस ऑर्गेनाइजेशन में, उसमें सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि सबसे पहली चीज क्या आई। जैसे हम, हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि सेल्स बना, फिर ऑर्गन बना, ऑर्गन सिस्टम बना। सेल्स से भी पहले अगर कोई चीज आई तो वो कौन सी चीज थी? तो पहले तो आप ये कंसेप्ट अपने दिमाग में बिठा लो कि कोई भी चीज स्मॉलर यूनिट से, स्मॉलर यूनिट से आगे बढ़ेगी और जाएगी हायर यूनिट फॉर्म करने।
हायर यूनिट को फॉर्म करने। तो जब हम वर्ल्ड, living world की बात करते हैं, हम living world Chapter पढ़ रहे हैं, इस वर्ल्ड की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर सेल्स से पहले भी जो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे छोटा यूनिट बनता है वो हमारा बनता है एटम्स। वो क्या है? एटम्स। एटम्स जब मिल जाते हैं, है ना, छोटे छोटे एटम्स जब मिल जाते हैं तो क्या बनता है? उसके बाद बनता है मॉलिक्यूल्स। मॉलिक्यूल्स, ठीक है। मॉलिक्यूल्स जो है वो क्या करते हैं? मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरैक्ट करेंगे। जब मॉलिक्यूल्स आपस में मिलते हैं तब जाके हमारे बायोलॉजी का सबसे छोटा यूनिट बनता है, जिसे हम कहते हैं सेल। जिसे हम क्या कहते हैं? सेल। अब जब सेल्स मिल जाते हैं तो सेल्स क्या बनाते हैं? सेल्स बनाते हैं टिश्यू, ये भी सबको मालूम है, ठीक है। टिश्यू से बनता है ऑर्गन। ऑर्गन से क्या बनेगा? ऑर्गन से डेफिनेटली ऑर्गन सिस्टम फॉर्म होगा। तो जब हम ऑर्गन सिस्टम फॉर्म कर लेंगे, organ, organ system, organ system, organ system form हो जाता है तो पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाता है, पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाता है। और जब बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मिल जाते हैं तो वो मिल करके बनाते हैं पॉपुलेशन। पॉपुलेशन, ठीक है। अब पूरी की पूरी पॉपुलेशन, जब एक पूरी पॉपुलेशन, एक जगह की पॉपुलेशन, सपोज करो, अम, एक साउथ का कोई एरिया है, साउथ की कोई सिटी है, वहाँ की पॉपुलेशन वहाँ की कम्युनिटी है। एक महाराष्ट्र का कोई एरिया है, वहाँ की पॉपुलेशन वहाँ की कम्युनिटी है। तो जब पॉपुलेशन आपस में मिलती है तो मैं इसके ऊपर का, इसके नीचे का ऊपर लिख रही हूँ कि जब पॉपुलेशन बनती है, I use different colour नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। जब पॉपुलेशन बनती है तो पॉपुलेशन मिल करके पूरी की पूरी कम्युनिटी फॉर्म कर लेती है और एक जगह की पूरी कम्युनिटी हेल्प करती है इकोसिस्टम बनाने में। इकोसिस्टम जहां पर लिविंग भी है और नॉन लिविंग भी है। Ecosystem is comprised, comprised of two components. एक होता है लिविंग कंपोनेंट, एक होता है नॉन लिविंग कंपोनेंट। यही कंसेप्ट क्लास टेंथ में आर एनवायरनमेंट नाम के चैप्टर में भी पढ़ा था कि लिविंग कंपोनेंट मतलब वहां प्रेजेंट हर एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, हर एक प्लांट, हर एक बड़ा एनिमल, हर एक ह्यूमन बीइंग, जितने लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो लिविंग कंपोनेंट। तो फिर madam non living component role में कैसे आया? ऐसे आया कि भाई सनलाइट चाहिए, एयर चाहिए, वाटर चाहिए, ह्यूमिडिटी चाहिए, टेम्परेचर चाहिए, all these are the non living components. तो लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स जब साथ में रहते हैं तो उसको कहते हैं इकोसिस्टम, जो कि एक कम्युनिटी के बनने के बाद दिखता है इकोसिस्टम।
ठीक है, अब इकोसिस्टम जो होता है उसमें बहुत सारे, इस, इस इकोसिस्टम में बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स रह रहे हैं, वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स, तो उसे हम बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी। क्या बोलते हैं? बायोडाइवर्सिटी। तो ये हमारी हायरार्की है, starting from, starting from atoms, यहां से चालू करके बायोडाइवर्सिटी तक खत्म होती है। एटम्स मिलके मॉलिक्यूल्स बनाएंगे, मॉलिक्यूल्स मिलके सेल बनाएंगे, सेल से tissue, organ, organ system, organism. बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मिल जाएंगे तो पॉपुलेशन बनेगी, बहुत सारी पॉपुलेशन मिल जाएगी तो एक कम्युनिटी फॉर्म हो जाएगी, कम्युनिटी फॉर्म होगी तो फिर इकोसिस्टम बनेगा जहां पर लिविंग नॉन लिविंग दोनों सिस्टम्स कंसिडर होंगे और फिर बनेगी हमारी बायोडाइवर्सिटी। तो ये हमारी हायरार्की होती है। This is our hierarchy which starts from the smaller unit and ends up to the larger और हायर यूनिट। ऑप्शंस देखिए, atoms, molecule, cell, tissue, individual, individual, ecosystem, biosphere. Individual के बाद क्या मिसिंग है? कम्युनिटी मिसिंग है, पॉपुलेशन मिसिंग है, इकोसिस्टम मिसिंग है, तो ये ऑप्शन गलत। Atoms, molecule, cells, tissue, organ, individual, ecosystem, biosphere, community यहां पर मिसिंग है, तो ये भी ऑप्शन गलत। Atoms, molecule, cells, tissue, organs, individual, population, ecosystem and biosphere, तो बायोस्फीयर नहीं हो सकता, बायोडाइवर्सिटी होगी। और इसमें भी बायोस्फीयर, बायोस्फीयर लिखा है, हालांकि हाँ बायोस्फीयर जो है उसे हम बोल सकते हैं बायोडाइवर्सिटी की तरफ, तो हम इसको भी ना लें, हम इसको भी कंसिडर ना करें अगर, हाँ बायोस्फीयर आएगा, ठीक है, जो नहीं आएगा वो क्या है हमारा ये सिस्टम। तो atoms, molecule, cells, tissue, organs, individual बना रहा है, पॉपुलेशन बना रहा है, पॉपुलेशन के बाद यहां पर कम्युनिटी मिसिंग है, ठीक है, तो ये ऑप्शन गलत। नेक्स्ट है atom, molecule, cells, tissue, organ, individual, population, community, ecosystem and biosphere. So the correct answer that we find over here is, correct answer is option D. ये ऑप्शन डी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर है for all the obvious reasons. यहाँ एक्सप्लेनेशन है, आप एक बार एक्सप्लेनेशन लिख लीजिए। Now see the next question. Question number 7 says, most important characteristic of living organism. Living organism का सबसे important characteristic क्या होता है? अब आप बोलोगे मैम अभी तो सॉल्व किया था, कॉन्शियसनेस होती है और सेल्स की बनी बॉडी होती है। हाँ बिल्कुल किया था, बट यहाँ ऑप्शंस क्या हैं? यहाँ ऑप्शंस है मल्टीप्लिकेशन, तो मल्टीप्लाई तो कहीं पर भी हो सकता है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का बेसिक क्राइटेरिया मल्टीप्लिकेशन नहीं है। मूवमेंट, आप नॉन लिविंग थिंग को भी मूव कर सकते हैं। ग्रोथ जो है वो एक्सटर्नल और इंटरनल मैंने आपको दो टाइप की पढ़ाई थी। अगर छोटे-छोटे ड्रॉप से मिलकर बहुत सारा बड़ा वाटर का वो कोई वाटर बॉडी बन रही है, या फिर छोटे-छोटे, अ, सॉइल पार्टिकल से बड़ा कोई पत्थर बन सकता है, छोटे-छोटे एलिमेंट्स को मिलाकर बड़ा कोई और वो बन सकता है, तो इसमें ग्रोथ जो है वो कोई डिफाइनिंग क्राइटेरिया नहीं कहलाता।
होता है, दिखता जरूर है, क्योंकि इंटरनल ग्रोथ होती है लिविंग में और नॉन लिविंग में एक्सटर्नल ग्रोथ होती है। नेक्स्ट है प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म एक ऐसी चीज है, एक्चुअली प्रोटोप्लाज्म है क्या? प्रोटोप्लाज्म टर्म, टर्म जो है वो कॉइन किया था सर पुरकेंजी ने, सर पुरकेंजी ने, और इनका कहना था कि प्रोटोप्लाज्म होता है साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस। तो साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस होता है प्रोटोप्लाज्म, जो कि सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास देखा जाता है। तो utmost most appropriate answer is the protoplasm, option D is the correct answer. बहुत इजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The most important feature of all living systems from viewpoint of their continuity is their capacity to। ऐसा कौन सा फैक्टर है जो कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ में मदद कर रहा है? कौन सा ऐसा फैक्टर है जो कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ में एक ऑर्गेनिज्म को मदद कर रहा है? तो इस ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या कैपेसिटी है कि ये कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ करा सकता है? आइए ऑप्शन देखिए, क्वेश्चन समझ में आया है? क्वेश्चन ये है कि एक इंडिविजुअल में कौन सी ऐसी एनर्जी है, कौन सी कैपेसिटी है, कौन सा फीचर है जिससे कि ये कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ रख सकता है, यानी कि जिससे ये रिप्रोड्यूस कर सकता है एक ऑर्गेनिज्म। तो क्वेश्चन का ऑप्शन देखिए, utilize solar energy for metabolic activities. Do you think it has anything to do with the reproduction? Solar energy और ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, इसमें रिप्रोडक्शन का कोई रोल नहीं है, है ना। फूड प्रोडक्शन प्लांट में जरूर करा रही है सोलर एनर्जी, हमारे लिए नहीं है, दूसरे ऑर्गेनिजम्स के लिए भी सोलर एनर्जी कोई मदद नहीं कर रही रिप्रोडक्शन में, तो ये ऑप्शन हो गया गलत। नेक्स्ट है प्रोड्यूस गैमीट्स। हाँ, गैमीट्स प्रोड्यूस करना, पर कहाँ लिखा है कि गैमीट्स अगर प्रोड्यूस हो रहे हैं तो फर्टिलाइजेशन होगा ही होगा? जरूरी थोड़ी है कि गैमीट्स प्रोड्यूस हो गए तो फर्टिलाइजेशन होगा। हो सकता है कि वो जो गैमीट्स हैं, जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल ह्यूमन बींग्स में हम मेल गैमीट का एग्जांपल ले लेते हैं, विच इज द स्पर्म। तो मेल गैमीट मे, मेल गैमीट, मेल गैमीट्स जो हैं स्पर्म, वो रहते हैं टेस्टीज के अंदर। टेस्टीज कहाँ सिचुएटेड होती है? मेल में बॉडी के बाहर। क्यों? क्योंकि उसे टेम्परेचर चाहिए less than the normal body temperature. किसी रीजन से अगर मान लो टेम्परेचर हाई हो जाता है, मेंटेन नहीं हो पाता है टेस्टीज में, या टेस्टीज बॉडी के अंदर ही रह जाती है, डिसेंड होकर बॉडी से बाहर नहीं आती बचपन से ही, तो क्या होगा? स्पर्म जो है वो बन नहीं पाएँगे, गैमीट्स नहीं बनेगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। बात समझ पा रहे हो? गैमीट्स तो सब में बन रहे हैं, पर वो काम कर रहा है या नहीं ये थोड़ी किसी को पता है। तो गैमीट एक डिफाइनिंग क्राइटेरिया नहीं है कि अगर गैमीट है तो रिप्रोडक्शन होगा, तो ये भी गलत हो गया। नेक्स्ट है रेप्लिकेट दी जेनेटिक इंफॉर्मेशन। हाँ, अगर गैमीट्स बन गए, गैमीट्स मिल गए, यानी कि फ्यूजन फर्टिलाइजेशन हो गया, और फिर वो रेप्लिकेट भी कर सकते हैं, तो हम बिल्कुल कह सकते हैं कि रिप्रोडक्शन होगा।
So the capacity of an individual to replicate the replicate the genetic information is the correct option, which provides the continuity of life, which helps in the reproduction. Next है utilize oxygen to, to generate energy. No, it, it has nothing to do with this. लेकिन इस स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना, utilize oxygen to generate energy, यानी एनर्जी जब भी बनती है तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बनती है, पर उसका रिप्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तो सही ऑप्शन हमारा क्या होता है? Replicate the genetic information is the correct option. ये एक ऐसी कैपेसिटी है जो किसी इंडिविजुअल में अगर प्रेजेंट है तो कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ बनी रहेगी, यानी कि रिप्रोडक्शन चलता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, most, uh, most of the animals at present obtain their free energy from. अब पिछले क्वेश्चन में इसका आंसर मैंने आपको बता दिया है, ऑप्शन ये दिया हुआ था ना लास्ट में, utilize oxygen to generate energy, oxygen से एनर्जी जनरेट कर रहे हैं ऑर्गेनिजम्स। ये कह रहे हैं most of animal present obtain their free energy from. Animals को फ्री एनर्जी कहाँ से मिल रही है? ऑक्सीजन मदद कर रहा है एनर्जी जनरेट करने में, ऑक्सीजन मदद कर रहा है एनर्जी जनरेट करने में। मैम कैसे कर रहा है? रेस्पिरेशन पढ़ा था क्लास टेंथ में, aerobic respiration, anaerobic respiration, which is the process of producing energy. जहां पर ऑक्सीजन प्रेजेंट होता था वहां 38 एटीपी बन जाते थे, इतने सारे मॉलिक्यूल्स ऑफ एनर्जी बन जाते थे, और जहां नहीं होता था वहां पर कम से कम एनर्जी बन पाते थे, एक या दो एटीपी बनते थे, adenosine triphosphate which is the energy molecule. तो जहां ऑक्सीजन मिल जाएगा वहीं पर एनर्जी बन जाएगी, ठीक है। अब ऑप्शंस देखो, रिडक्शन ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल नहीं, रिडक्शन नहीं, ऑक्सीडेशन ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, हाँ बिल्कुल, ऑक्सीडेशन अगर हो गया तो फिर एनर्जी बन जाएगी। तो energy obtain, free energy obtain करने का क्राइटेरिया है oxidation of organic molecules. Next है लाइट थ्रू फोटोसिंथेसिस, नहीं है, एनिमल में कहां से फोटोसिंथेसिस काम करेगा। इलेक्ट्रिसिटी एंड कोल, एनिमल को बेचारे को इलेक्ट्रिसिटी और कोल से एनर्जी क्या मिल पाएगी बॉडी चलाने के लिए, ठीक है। So the right option is oxidation of organic molecules, oxidation of organic molecules. Simple reason है, पिछले क्वेश्चन में इसका रीजन हमें मिल गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which of the following is the natatorial adaptation. अब मैडम ये कुछ नया है, इसका मतलब क्या है? जब हम बोलते हैं नाटाटोरियल अडेप्टेशन तो ये अडेप्टेशन होता है, अडेप्टेशन होता है किन ऑर्गेनिजम्स में? उन ऑर्गेनिजम्स में जो पानी में रहते हैं, वाटर बॉडीज में रहने वाले। तो अडेप्टेशन हम कह सकते हैं it is the adaptation in, adaptation in aquatic, aquatic organisms.
पानी में तैरने वाले ऑर्गेनिजम्स में जो फीचर्स देखे जाते हैं, जो कैरेक्टर्स देखे जाते हैं, वही होते हैं natatorial adaptation. The adaptations, the changes in the individual which help the person to survive in that particular area जो कि है एक्वेटिक बॉडी। तो क्वेश्चन का ऑप्शन देखिए, presence of adhesive disc. Adhesive disc से क्या किसी को स्विम करने में मदद मिलेगी? नहीं मिलेगी। Presence of feathers on the body, तैरना है उड़ना थोड़ी है, तो फेदर्स का कोई रोल नहीं। स्ट्रॉन्ग शोल्डर, स्ट्रॉन्ग शोल्डर पता है किसमें होते थे? हमारी बर्ड्स में होते थे। बर्ड्स के पास स्ट्रॉन्ग शोल्डर इसलिए होते हैं क्योंकि उनको अपने उड़ने के लिए यानी फ्लाइट के लिए फेदर्स को होल्ड करके रखना पड़ता है, इसीलिए उनकी ये वाली बोन्स जो है वो स्ट्रॉन्ग होती हैं। तो ये तो एक्वेटिक में यूज नहीं होगा। नेक्स्ट है स्ट्रीमलाइन बॉडी। स्ट्रीमलाइन बॉडी का मतलब होता है नैरो बॉडी, नैरो बॉडी यानी कि uh, ऐसी, ठीक है, जिसमें it is narrow from both ends. Actually body is narrow from both ends. इस, इस एंड से भी नैरो है, इस एंड से भी नैरो है, इस एंड में ब्रॉड है। तो जैसे ही ये पानी में चलेगी तो पानी में ये जो नैरो पोर्शन है ये वाटर करंट को ब्रेक करने में मदद करेगा। तो streamlined body is the adaptation shown by the aquatic organisms so that they can swim properly, and the adaptations in aquatic organisms is called natatorial adaptation. ठीक है, इसे एक स्टार बना के लिख लेना, ये कहीं नहीं मिलेगा आपको पढ़ने के लिए। ठीक है, this is very important. Next question देखिए, which one is, अच्छा पहले इसका लॉजिक लिख लीजिए, फिर आप नाटाटोरियल के बारे में ये नहीं लिखोगे तो भूल जाओगे और बोलोगे मैम आप साइड ही नहीं हुए थे। लिख लिया? Now see the next question, which one is concerned with the temporary adaptation? Temporary adaptation दिए गए ऑप्शंस में से किसमें देखा जाता है? सबसे पहला ऑप्शन है फाइटोमेलानिन। फाइटोमेलानिन जो होता है ये फाइटो यानी कि प्लांट, प्लांट में पाया जाने वाला सब्सटेंस जो कि हेल्प करता है फ्लावरिंग के लिए, फ्लावरिंग ऑफ प्लांट के लिए। तो फ्लावरिंग जो होती है प्लांट में वो तो हमेशा देखी जाती है, है ना, तो वो कोई ऐसा टेम्पररी अडेप्टेशन नहीं है, एक पर्टिकुलर टाइम फिक्स है, उस टाइम, उस फिक्स टाइम पर हर बार प्लांट में फ्लावर देखा जाएगा। आप बोलोगे मैम वो तो सीजन में देखा जा रहा है, हाँ तो उसका टाइम फिक्स्ड है ना, वो उसी टाइम पे फ्लावरिंग दे रहा है। उसके बाद है मेलानिन। तो मेलानिन जो होता है ये पिगमेंटेशन जो है ये हमारे shades of, shades of skin के लिए, shades of skin and eye colour के लिए इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, तो हम में ही नहीं बाकी सारे ऑर्गेनिजम्स में भी। तो ये जो है ये एक टेम्पररी अडेप्टेशन की तरह काम करता है। आप बोलोगे मैम हमारी स्किन में तो कलर है ही, आ गया एक बार तो फिर जा नहीं रहा, लेकिन there are colour changes, there are colour changes, एक चीज। दूसरी चीज, ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स की बात नहीं कर रहे हैं, ये ऑल ओवर सारे एनिमल्स की बात कर रहे हैं, है ना। तो मेलानिन जो है, जो कि रिस्पॉन्सिबल है शेड के लिए, जो रिस्पॉन्सिबल है स्किन के कलर के लिए, आई के कलर के लिए, तो बाकी ऑर्गेनिजम्स में ये एक टेम्पररी अडेप्टेशन की तरह काम कर रहा है। नेक्स्ट है टैनिन। तो टैनिन जो होता है ये रिस्पॉन्सिबल होता है फूड और growth of plant, food and growth in plants. Plants खाना खा रहे हैं या नहीं, उनमें ग्रोथ हो रही है या नहीं, ये टेनिन देखता है। फिर है एंथोसाइनिन। एंथोसाइनिन एक ऐसा पिगमेंट है जो पॉलिनेटर्स, पॉलिनेटिंग एजेंट्स को अट्रैक्ट करता है, पॉलिनेटिंग एजेंट्स को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा, uh, which one is concerned with temporary adaptation, temporary adaptation देखा जाएगा मेलानिन में, ठीक है। तो मेलानिन एक ऐसा इंपॉर्टेंट है, देखो बाकी सबके टाइम फिक्स हैं, प्लांट में खाने का ग्रोथ का टाइम फिक्स है, प्लांट में फ्लावरिंग का टाइम फिक्स है, प्लांट में पॉलिनेशन होना ही होना है, तो वो तो लॉन्ग टर्म है। अब बचा क्या, मेलानिन। तो मेलानिन जो है वो टेम्परेरी है। इसका एक रीज़न ये भी है कि जब आप एनिमल्स की बात करते हो तो आपको टेम्परेरी चीज़ें मिल जाती हैं, प्लांट्स में यूजुअली परमानेंट मिलती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an example of long term adaptation. अब लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन किसमें देखा जाता है, तो, अ, क्वेश्चन, हाँ, ऑप्शंस है हाइबरनेशन। हाइबरनेशन होता है कि एक सीजन पूरा एक ऑर्गेनिज्म सो रहा है, पर बाकी सीजन में तो निकल आया है ना, तो ये लॉन्ग टर्म नहीं हुआ। फिर है मेलानिज्म, ये भी हमने अभी देखा शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म कैसे हो सकता है। एस्टिवेशन होता है arrangement of the petals of the flower, तो एस्टिवेशन का कोई मतलब नहीं है इससे, है ना, पेटल्स का क्या लेना देना भाई अडेप्टेशन से। नेक्स्ट है स्पाइन्स ऑफ कैक्टस। हाँ, कैक्टस की स्पाइन्स एक लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन शो कर रही हैं, जहां पर उन्होंने अपना साइज जो है वो कम कर लिया है to prevent, to prevent transpiration. तो मैम ट्रांसपीरेशन क्या होता है, क्लास टेंथ में लाइफ प्रोसेसेस नाम का चैप्टर पढ़ा था, वहां पे पढ़ा था ट्रांसपीरेशन। कब पढ़ा था, जब स्टोमेटा पढ़ा होगा आपने, opening and closing of stomata, वहां ट्रांसपीरेशन पढ़ा था। That is the loss of water, loss of water in form of, in form of water vapour, ठीक है। तो हमारा सही ऑप्शन है spines of cactus is the, uh, term, <coughs> is the long term adaptation. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वोलेंट अडेप्टेशन इज फॉर। जहां पर भी आपको वर्ड वोलेंट लिखा हुआ मिल जाए तो समझ जाना it is something related to flying of the organism. जो ऑर्गेनिजम्स उड़ते हैं तो उनमें जो अडेप्टेशन होता है, फेदर्स लिम्स का, मतलब आप अपर लिम्स का मॉडिफाई हो जाना फेदर्स में, स्ट्रॉन्ग शोल्डर बोन होना ताकि वो फ्लाइट के दौरान फेदर्स को पकड़ के रख सके, ये सब फ्लाइंग में मदद करने वाले अडेप्टेशंस कहलाते हैं वोलेंट अडेप्टेशन। ऑप्शंस देखिए, स्विमिंग नहीं, फ्लाइंग यस, क्लाइंबिंग नहीं, रनिंग नहीं। So correct option is option B. Clear? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 14 says match the column 1 with column 2। हमें मैच दी कॉलम करना है। एक तरफ हमें दिया है long term adaptation, closed system, homeothermal and dead cells, दूसरी तरफ हमें दिया है universe, man, cock and duck. अब हमें इसको मिलाना है। तो जब हम बोलते हैं लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन, तो लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन किसमें देखने को मिलता है? अभी हमने वोलेंट अडेप्टेशन की बात करी, नेटेटोरियल अडेप्टेशन की बात करी, वोलेंट फ्लाइंग के लिए होता था, नेटेटोरियल एक्वेटिक के लिए होता था। इसके अलावा भी लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन कहाँ देखने को मिलेगा? यूनिवर्स में, मैन में, कॉक, अ, कॉर्क में या फिर डक में। तो लॉन्ग टर्म अडेप्टेशन जो होता है वो हमें देखने को मिलता है डक में। तो ये ऑप्शन हमने इसके साथ मिला दिया। नेक्स्ट है क्लोज्ड सिस्टम। क्लोज्ड सिस्टम जो है वो क्या है? हमारा पूरा, अ, मैन क्लोज्ड सिस्टम बता रहा है या नहीं? मैन क्लोज सिस्टम बता रहा है या नहीं? यूनिवर्स क्लोज सिस्टम बता रहा है या नहीं? या फिर कॉर्क क्लोज सिस्टम बता रहा है या नहीं? नेक्स्ट ऑप्शन है homeothermal and dead cells. Homeothermal and dead cell. तो क्लोज सिस्टम यहाँ पर जो बचता है वो होता है हमारा यूनिवर्स। आप बोलोगे मैम क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम हम में भी तो होता है। ये सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं है, ये है क्लोज्ड सिस्टम। एक यूनिवर्स जो है, पूरे यूनिवर्स में एक क्लोज्ड सिस्टम ही तो है जहां पर सारी चीजें कंफाइंड हो गई हैं यूनिवर्स के अंदर। मैंने क्या बोला? यूनिवर्स। यूनिवर्स से बाहर तो कुछ भी नहीं है, तो वो एक क्लोज सिस्टम हो गया। फिर आता है होम्योथर्मल। तो होम्योथर्मल जो है, ब्लड थर्मल मतलब होता है हीट, है ना। तो हम होम्योथर्मल जो है वो हमारे में मिलता है, यानी कि, अ, ह्यूमन बींग्स में मिलता है, मैन में मिलता है, जहां पर जो constant body temperature equilibrium maintained रहता है। तो होम्योथर्मल होते हैं मैन। फिर बचा डेड सेल। डेड सेल किसमें पाए जाते हैं? कॉर्क स्लाइस में पहली बार डेड सेल को डिस्कवर किया गया था। तो हमने जो ऑप्शन बनाया है वो है A goes with 4, B goes with, B goes with 1, then C goes with 2, C goes with 2, then dead cells वाला D goes with, D goes with 3।
अब ये ऑप्शन हमको बनाने हैं। देखो ए फोर के साथ, ए फोर के साथ एक ही ऑप्शन में है, फोर्थ वाले में, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन हमारा पूरा सही हो गया। कल इसको मैच कर लो बी वन के साथ, सी टू के साथ, डी थ्री के साथ, दैट्स इट, क्लियर हो गया for all the obvious reasons. Next question देखिए, living organisms share following feature except that they, क्या क्या फीचर्स होते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के? ऑप्शंस देखिए, they are formed of protoplasm, हाँ प्रोटोप्लाज्म लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ही पाया जाता है, ये तो सही है। They can prepare food, no they can not prepare food because they are heterotrophic in nature, they are heterotrophic in nature. जब पहली बार हेट्रोट्रॉफिक क्लास टेंथ में पढ़ा था, ऑटोट्रॉफिक क्लास टेंथ में पढ़ा था, तो वहां ये भी पढ़ा था कि सारे के सारे हेट्रोट्रॉफ्स कंज्यूमर्स कहलाते हैं क्योंकि वो अपना खाना नहीं बना पाते, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा फॉलोइंग फीचर एक्सेप्ट पूछा है ना, कौन सा छोड़ना है हमको फीचर, ये वाला फीचर छोड़ना है, गलत है ये क्योंकि रेस्पायर कर लेते हैं, रिप्रोड्यूस कर लेते हैं। So this is the correct option, correct option ये है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है एक्सेप्ट बताना है, कौन सा वाला फीचर नहीं है, तो this is the correct option, option B. Clear? ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, sub cellular level of body organisation is found in, sub cellular level of body organisation, cells का बना हुआ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कौन से ऑर्गेनिज्म में देखा जाता है? ऑप्शन है protozoan, porifera, prokaryote, non living parts तो हो ही नहीं सकता, प्रोकैरियोट हो नहीं सकता, पॉरीफेरा और प्रोटोजोअन आपके पास बचते हैं। अब जिस भी स्टूडेंट को इसमें कोई कंफ्यूजन आता है, आगे आने वाले चैप्टर में यही कंफ्यूजन क्लियर होने वाला है। पर ये कंसेप्ट किस चीज के लिए, इस चीज के लिए नहीं है, ये कंसेप्ट है सब सेल्यूलर लेवल के लिए, जिसे हमने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स में पढ़ा है। तो ये जाता है प्रोटोजोअन में, प्रोटोजोअन में देखा जाता है सब सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। So correct option is option A. कोई भी डाउट है आने वाले सेशंस में क्लियर हो जाएगा, सिर्फ सब सेल्यूलर लेवल को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है highest level of organisation, organisation is, हमने जब स्टार्ट किया था तो atom, molecule, cells, tissue, organ, organ system, organism, population, community और फिर आता था हमारा बायोस्फीयर। तो सबसे बड़ा हाईएस्ट लेवल होता है बायोस्फीयर। तो यहां पर देखो पॉपुलेशन, इकोसिस्टम, कम्युनिटी, बायोस्फीयर, ये हमारा करेक्ट आंसर। ये हमने अभी क्वेश्चन सॉल्व किया था तो हमें मालूम है। नेक्स्ट है study of ageing is called, cosmology नहीं, टेराटोलॉजी नहीं, जेरेंटोलॉजी नहीं, सेनेसेंस is the correct answer. ये मैंने आपको पढ़ाया है, ये मैंने आपको स्टडी ऑफ एजिंग सेनेसेंस कहलाती है, ये मैंने पढ़ाया है। और ये आगे जाके जब हम, अ, वो वाला चैप्टर पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स, जहां पर हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन भी पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे एजिंग क्या होती है, तो वहां पढ़ोगे सेनेसेंस, ठीक है। लेकिन अभी हमें क्या याद रखना है, study of ageing is called senescence. आगे के ऑप्शंस में अभी हमको जाना ही नहीं है, वो हमसे कभी पूछे ही नहीं जाएंगे।
Next, a fish thrives better in an aquarium if green plants are growing in it. This is because अगर आपने एक एक्वेरियम रखा, उस एक्वेरियम में आप ग्रीन प्लांट्स रख दो तो फिशेस जो हैं वो ज़्यादा अच्छे से जिंदा रह पाती हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि फिशेस जो हैं वो उन लिविंग प्लांट्स में से अपना ऑक्सीजन ले लेती है। ऑप्शन में देखो, they can eat plants for their survival, नहीं खाना तो आप भी दे सकते हो। दे लाइक ग्रीन सराउंडिंग, नहीं, उनकी लाइकिंग डिसलाइकिंग से कोई लेना देना नहीं है। They get more oxygen, yes definitely they get more oxygen, इसीलिए लोग एक्वेरियम में ग्रीन प्लांट्स भी रखते हैं। They inhale carbon dioxide released by plant, no. So the correct option is option C. Next question देखिए, which of the following parasite is non living outside the cell of a living organism and becomes living on the entering it? कौन सा सेल लिविंग ऑर्गेनिज्म के अगर बाहर है तो नॉन लिविंग रहेगा और लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर चला जाएगा तो लिविंग हो जाएगा। ऑप्शंस में है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया हमेशा ही लिविंग रहता है तो ये नहीं होगा। नेक्स्ट है बैक्टीरियोफेज, फिर है प्लाज्मोडियम हमेशा लिविंग रहता है तो नन ऑफ द अबव भी नहीं हो सकता। Bacteriophage is the correct answer. Bacteriophage एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जब तक वो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी के बाहर है तब तक वो नॉन लिविंग रहेगा, जैसे ही सेल में एंटर कर जाएगा तो वहां के क्रोमेटिन मटेरियल के साथ इंटरैक्ट करके लिविंग ऑर्गेनिज्म के एसोसिएशन, लिविंग ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक्स शो करने लगता है। That's it, that is all about the today's practice questions. यहाँ पर हमने practice questions कंप्लीट किए। कंसेप्ट को समझना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वापस से जाकर समझ सकते हैं। सीक्वेंस में सारे कंसेप्ट मिलेंगे कहाँ पर? वेबसाइट पर। वेबसाइट है www.magnetbrains.com, टाइप करो, ऑफिशियल पेज ओपन होगा, वहां पर ऑप्शन होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, वहां पर सिलेक्ट करो जो भी कोर्स आप एक्सप्लोर करना चाहते हो। neet का पढ़ना है तो neet पे जाके बायोलॉजी क्लिक करोगे, वॉच नाउ पे जाओगे, डिस्क्रिप्टिव पेज ओपन होगा जहां लिखा है वॉच चैप्टर वाइज वीडियोस, यहाँ पे पूरे चैप्टर्स के वीडियोस ऐसे नीचे स्क्रॉल करने पे मिल जाएंगे, उसे प्ले करो, इस तरीके से वीडियो आपके सामने प्ले होने लगेगा। सारी चीजें समझ में आ गई हैं, क्वेश्चन सॉल्व करने में मजा डेफिनेटली आया होगा, मैं इस चीज पे श्योर हूं। तो लाइक जरूर कर देना तो मुझे पता चलेगा कितने स्टूडेंट्स मुझसे कनेक्ट कर रहे हैं। सब्सक्राइब करना ही करना है to get more and more information and not to create a backlog. Share करिए अपने सारे फ्रेंड सिबलिंग्स के साथ जो इस neet के एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं, क्योंकि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड कर रहा है 100% free course that too for NEET, वो भी घर बैठे online. Stay connected with me, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much and keep studying.